हेलो फ्रेंड्स, कभी भी कुछ चटपटा और हेल्दी खाने का मन कर रहा हो तो आप इस रेसिपी को बना सकते हो। खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और घर के ही कुछ सामान से आप एकदम इजी वे में बना सकते हो। टाइम बिल्कुल भी नहीं लगता है। तो फिर देर किस बात की, चलिए बनाते हैं। तो इस रेसिपी को आज हम बनाएंगे गेहूं के आटे से। उसके लिए क्या करेंगे, आधा कप गेहूं का आटा लेंगे। नॉर्मल जो हम लोग आटा यूज़ करते हैं ना फुल्का बनाने के लिए, वही आटा है। तो अब इसमें कुछ कटी हुई सब्जियां ऐड करेंगे, जैसे गाजर, शिमला, प्याज। आप यदि फूल गोभी खाते हो, ब्रोकली खाते हो तो सारी सब्जियां आप डाल सकते हो। जो आपके फ्रिज में है वो डाल दो, क्योंकि इस नाश्ते को हेल्दी आप बहुत तरीके से बना सकते हो। तो अब इसमें थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया पत्ती डालेंगे, एक टुकड़ा अदरक जिसको हमने ग्रेटर से ग्रेट कर लिया है, दो कली लहसुन भी आप डाल सकते हो यदि आप लहसुन खाते हो तो। अब एक कटी हुई हरी मिर्ची डाल देंगे। तीखा आप अपने अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हो। अब इसे हम साइड में रख देते हैं। अब दूसरी तरफ लेंगे एक कटोरी फ्रोज़न कॉर्न या फिर जो स्वीट कॉर्न आता है ना मक्का मार्केट में, वो भी आप ले सकते हो। मैं आज तो ये मक्का ली हूँ, ये स्वीट कॉर्न है। अब इसे मैंने छील के एक कटोरी लिया है। अब स्वीट कॉर्न को मिक्सी के जार में डाल के एक बार पल्स मोड में चलाना है। चिकना बिल्कुल नहीं करना है, सिर्फ एक ही बार चलाना है। तो देखिए हमने एक बार चला लिया है, कुछ खड़े भी दिख रहे हैं और कुछ हल्का सा पिस भी चुके हैं। अब ये पिसा हुआ मक्का को क्या करेंगे, जो हमने मिक्स करके रखा है ना आटा में सारी सब्जियां, अब इसे डाल देंगे। अब इसमें डाल देंगे खट्टापन के लिए थोड़ा सा नींबू का जूस। नींबू का जूस से थोड़ा सा टैंगी टेस्ट आता है, खाने में टेस्टी लगता है। तो नमक डाल देते हैं थोड़ा सा। तो अब इस नाश्ते को थोड़ा सा फुला फुला बनाने के लिए क्या करेंगे, चुटकी से एक चुटकी खाने का सोडा डालेंगे, जिसे हम लोग मीठा सोडा कहते हैं। ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ा सा ही डालना है। हो सके तो नहीं भी डालेंगे तो भी चल जाएगा, लेकिन डालने से क्या होता है, थोड़ा सा फुला फुला बनता है। अब इन सारी चीज़ों को इस तरह से अच्छी तरह से हाथ से मसल मसल के मिक्स कर लेना है। अब सभी चीज़ अच्छी तरह से मिक्स हो चुकी है, तो अब इसमें एक चम्मच तेल डालेंगे। ज़्यादा तेल नहीं डालना है, थोड़ा सा तेल में अच्छी तरह से ये बन जाएगा। अब इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे, पानी डाल के एक बार मिक्स कर लेंगे। स्टार्टिंग में थोड़ा सा पानी डालेंगे, उसके बाद जैसा ज़रूरत रहेगा उसी हिसाब से फिर पानी डालना है। थोड़ा सा ही पानी डालने से ये पूरी अच्छी तरह से डो के फॉर्म में आ गया है। आटा रहने के कारण थोड़ा सा हाथ चिपचिपा हो गया है। तो अब क्या करेंगे, हाथ धो लेंगे और धो के थोड़ा सा तेल लगा लेंगे। तेल लगाने के बाद इस तरह से लोई लेंगे, मीडियम साइज़ का लेना है लोई। अब इस तरह से गोल करेंगे और जैसे हम लोग सांभर बड़ा बनाते हैं ना, होल करके बस वैसे होल कर देंगे दोनों साइड से। अब इसी तरह से बाकी का भी बना के रेडी कर लेना है। तो अब सारे को हमने बना के रेडी कर लिया है, तो चलते हैं फिर अब इसे कुक करेंगे। तो अब इसे आज हम भाप में बनाएंगे। आप चाहें तो डीप फ्राई भी कर सकते हो, लेकिन हेल्दी आज हम इसे बना रहे हैं तो भाप में तो तेल बिल्कुल भी नहीं लगेगा। अब क्या करेंगे, कढ़ाई में पानी गर्म करेंगे। जब पानी गर्म हो जाएगा तो बस ये प्लेट रख देंगे और रख के इसे कवर कर देंगे दस मिनट के लिए। दस मिनट में अच्छी तरह से ये पक जाएगा। दस मिनट हो गया है, कवर हटा लेते हैं। अब ये पूरी अच्छी तरह से पक चुका है। पकने के बाद देख सकते हो आप, साइज़ बढ़ गया है।
तो अब इसे निकाल के ठंडा होने के लिए थोड़ी देर के लिए छोड़ देना है। तो अब ये पूरी अच्छी तरह से ठंडा हो गया है। ठंडा होने के बाद आसानी से ये निकल जाता है। आप आप इसे सेलो फ्राई करके भी खा सकते हो, डीप फ्राई करके भी खा सकते हो या फिर इसी तरह से खा सकते हो। तो आज मैं इसी तरह से खा रही हूँ। हल्का सा आप चाहें तो घी भी डाल सकते हो या फिर बटर, बहुत ही टेस्टी लगता है। फ्रेंड्स, अगर आज की ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।